शैंपू में मिलाके सिर्फ दो चीजी लगाईए दोस्तों आपका बाल जहें बेहत काला घना मुलायम हो जाएगा आपके बालों से रलेटे हरी समस्याय दूर हो जाएगी नमच्ते दोस्तों मैं हु किरन मेरी चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है आज पर चीनल पर पहले घना बहस किसा प्वत दूर हो जाएगेगेगे कर बहुत ही बखुश्रत और ऑपर बड़ी है दूर हो हो जाएगे अच्छा लगाश का यह विडियो को लाइक कीजी कमेंट्स कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब की लिए तो चलिए शुकरते हैं आज का यह Magical Hair DIY लेगे स्टाड़े तो दोस्तों आज का Magical Hair DIY बनाने के लिए सबसे पहला सामागरी जो हम लेंगे यह हमारा है चाय का पत्ति चाय के पत्ति के इसके पहले भी मैंने बहुत ही अच्छी DIY शेयर के हुए हैं आज का DIY भी बहुत ही जादा खास है चाय का पत्ति और नेच्टरल लिप से ब्राउन होता है तो यह हमारे बालों को काला करने में छूरर के बहुत है अगर धर्के यह बहुत है चैनलों से रिलीके बहुत सारीं सहते है तो ह warning, इन बहुत हमारे बालों बहुत जादा इची आंगों कि अंदर अधर से ओढस प्रभल होता है राभल में काफिया है केफी में काफी काफिया केफी, तो काफी में केफीन कि भी नच्छरली अमें कविए एक लुच्छी के नच्रे लुठ्छी रूप करने में बेहतर? आज मैं आपके सामने शेयर कर रही हूं कि कॉफी को इस तरफी से आप चायक पती के पानी में बिला करके अपने बालों पर लगाओगी ना तो आपके बाल नैचुरल रूप से काली होंगे बालों से रिलेटेड जितनी भी समस्या है इसको दूर करने में कॉफी बहुत ही जा जिससे इसके अंदर चायक पती वेगरा हो वो अराम से निकल जाए तो बहुत ही मतब कम सामगरी में और घर के में मौझूद सामगरी से आप यह वाला डियाइव बना सकते हैं अब जो हमने डालना है यह हमारा है नेंबू नेंबू का रस तोस्तों हमारे बालों के लिए ब जिससे आपके बाल बेहल स्मूद खुजरत हो जाएंगे उसके बाद दोस्तों हम इसमें जो मिक्स करेंगे वह हमारा है शैंपू तो शैंपू भी हर्ब शैंपू यूज करें नेचरल टॉप्सी जिसमें ज्रादा केमिकल वगरा ना हो कोशिच करें वैसे शैंपू इसमाल इसमाल करना है तो दो से तीन सामागरी मिलाना है अपको शैंपू में प्लेन शैंपू अक्सर होग लगाते हैं तो इसके पहले गेमाला डियावाय बनाईए अपने बाल ओपे अच्छी सप्लाई करना है तो शैंपू को यहां पर हम डेया है चैर पती और काफी वाले पानी में नेबू मिक्स किया है तो सभी के सभी जो सामगडिया मिलिया है नाचरली आपके घर पे एजली अवलेबल मिल जाएंगे इसी यकीन मानिए आपके बाल बेहत खुश्रत हो जाएंगे दोस्तु तो श्यांपू डालने के बाद आपको बहुत यह चीजिस को मिक्स कर लेना ह इस तरीके से बहूत यह चीजिस के अंदर देख सकते है भी टियू कहीं हो है चुका है तो इस ही जम्पो बिलों पर अप्लाइ करना है तो दूस्तो बालों को भी चुल रहते हैं दौलाहा बहुत स lottery करते हैं उто बालों को बोश कर लिएँ लेकिन आज पर दियाय आखना है अपने बालों पर रखना है लगबग 5-7 मेर तक लगा करके आपको बताती है वीडियो के आगे में तो जितने भी सामागली हमें लीए है दोस्तों इस सामागली आपको इसली किछें में मिल जाएगा चाय को पती एकसर लोग चाय पीते हैं, हर घाय में पीते हैं, कौफी भी मिली जाता है और नेमू रहता ही रहता है, तो इन से तीनों चीजों को अच्छे से आपको क्या करना है, मिक्स कर लेना है, शाम्पू के अंदर में, और फिर इस तरी किस आपको अपने बालों पे अप अप्लाई करने के लिए आपको यहां पे 5-7 मिर तक अपने बालों पर लगा की छोड़ना है ताकि जितने भी हमने सामगदी यूस किये हैं सबके सब आपके बालों को बहुत ही अच्छे से फायदा पहुंचा है और अच्छे से बालों को क्लीन करें क्लीन करने के पाद पहले बार के इस्तमाल से हो तो आपको बहुत ही जादा फर्क दिखेगा बालों से रिलेटेड बहुत जाए समस्याओं को दूर करने में आज का DIY बहुत ही जादा हेल्फुल होगा ऐसे जितने भी DIY में बनाती हूं सबके सब मैं अपने आप अपने बालों सब्सक्राइब करते हैं बालों करते हैं बालों से रिटेर समस्याओं को दूर करने में हल्फ करते हैं ताप अपने फिर समादे आपको इसलिए जिर में जाएगा तो अच्छा लगा आज का DIY दोस्तों तो बताये जरू कमेंट्स करके और भी वीडियो देखना चाहते हैं हम कोमेंट से अपने सुचाह जरूंते हैं तब सबसे फिर से नहीं वीडियो में तब तक के लिए टेक किया और भाई थैंक्स वाचिंग लब याओं से यू जून